हेलो बच्चों, स्वागत है आपका पार्ट्स of speech में। इसके पिछले वीडियो में हमने एट पार्ट of speech को शॉर्टली पढ़ा है। आज से हम लोग एक एक की डिटेल पढ़ने जा रहे हैं। तो मैं सबसे पहले ले रही हूँ नाउन को। हिंदी में इसे संज्ञा कहा जाता है और परिभाषा कुछ इस प्रकार से है। Noun can be a name of a person, an animal, a place, a thing और एन आइडिया। यानी नाउन का, नाउन के अंदर क्या क्या शामिल है? किसी व्यक्ति का नाम, किसी जानवर का नाम, किसी स्थान का नाम, किसी वस्तु का नाम और किसी विचार। ओके, ये सारी चीज़ें नाउन में इंक्लूड की जाती हैं। कंफ्यूज नहीं हुए आप। अब नेक्स्ट लेते हैं हम लोग टाइप्स ऑफ नाउन। नाउन के प्रकार बेटा बहुत सारे हैं, लेकिन हमने मोटे तौर पर दो प्रकार लिए हैं क्योंकि इन दो में ही सब कुछ शामिल है। ओके, जब आप एक एक को देखेंगे तो समझ में आ जाएगा। सबसे पहला है एब्स्ट्रैक्ट नाउन। एब्स्ट्रैक्ट को बोलते हैं अमूर्त। अमूर्त से मतलब वो चीज़ें जिन्हें हम छू नहीं सकते फिजिकली, हम जिन्हें महसूस नहीं कर सकते, केवल मेंटल लेवल पर उन्हें महसूस किया जा सकता है। एब्स्ट्रैक्ट नाउन एक्सप्रेस करता है यानी शो करता है क्वालिटी को, स्टेट को और एक्शन को। इन तीन चीज़ों को रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे मैंने कहा सुंदरता, ब्यूटी, तो एक गुण हुआ, क्वालिटी हुआ। ट्रुथ, सच्चाई, ये भी एक गुण हुआ, तो ये दोनों के दोनों इसमें शामिल होंगे। जैसे मृत्यु, युवावस्था, ये एक दशाएं हुई जीवन की, तो ये हुआ स्टेट में। एक्शन में कार्य शामिल है, जैसे कि प्लेजर, आनंद, खुशी, हम जिस समय आनंद में होते हैं, खुशी में होते हैं, वो एक एक्शन होता है हमारा। तो ये सब चीज़ें नाउन है और इन्हें कहा जाता है एब्स्ट्रैक्ट नाउन, यानी कि अमूर्त। अमूर्त क्या होता है? जो हमें दिखाई नहीं देता। देखिए मैंने डेफिनेशन लिखी, abstract noun doesn't exist physically और मटीरियली। एब्स्ट्रैक्ट नाउन का भौतिक रूप से और पदार्थ के रूप से कोई अस्तित्व नहीं है। दूसरे नाउन पे आते हैं हम लोग, वो है कंक्रीट नाउन। सेकंड नाउन है बेटा कंक्रीट नाउन। इसे हिंदी में मूर्त कहा जाएगा, यानी जिसे हम छू सकते हैं, महसूस कर सकते हैं। ओके, मूर्त संज्ञा, जैसे सबसे पहला मैं ले रही हूँ प्रॉपर नाउन। प्रॉपर नाउन को हिंदी में व्यक्तिवाचक संज्ञा कहा जाता है। किसी व्यक्ति का नाम लिया मैंने राम, किसी स्थान का नाम लिया मैंने जयपुर, और इसी प्रकार किसी वस्तु का नाम रखा चेयर। तो ये तीनों के तीनों प्रॉपर नाउन में शामिल है। नाम से कंफ्यूजन नहीं होना आपको कि व्यक्तिवाचक है तो व्यक्ति का ही नाम है, नहीं, व्यक्तिवाचक संज्ञा में व्यक्ति का नाम, स्थान का नाम और वस्तु का नाम तीनों शामिल है। ओके, प्रॉपर नाउन कहा जाएगा। नंबर सेकंड है कॉमन नाउन। कॉमन नाउन का मतलब जातिवाचक संज्ञा। बॉय, बॉय बोलते ही पूरे बॉय की जाति आ गई, यानी जितने भी लड़के हैं उन सबकी बात हो रही है। रिवर बोला तो जितनी भी नदियाँ हैं उन सबके बारे में कोई कॉमन बात हो रही है। डॉग तो जितने भी कुत्ते हैं उनके बारे में एक कॉमन थॉट प्रस्तुत किया जा रहा है। ओके, ये किसी एक विशेष जाति को डिनोट करते हैं। थर्ड है कलेक्टिव नाउन। कलेक्टिव नाउन मतलब समूहवाचक। मैंने कहा टीम तो ये समूह हुआ, दल। आर्मी यानी कि सेना, समूह हुआ। जूरी निर्णायक समिति, समूह हुई। ओके, और नंबर चार पे है हमारा मटेरियल नाउन। मटेरियल नाउन के नाम से पता चल रहा है पदार्थवाचक। इसमें पदार्थ के बारे में आएगा, जैसे गोल्ड सोना, सिल्वर चांदी, वुड लकड़ी। इस प्रकार से ये हुए मटेरियल नाउन। कंक्रीट नाउन चार प्रकार के हैं, आपको क्लियर है बेटा? आप लोग एक बार और अच्छे से वीडियो को देख लें। ये स्क्रीन हमारी, आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ओके, नेक्स्ट एक दो इंपॉर्टेंट बातें और है, वो मैं, वो भी मैं नाउन के बारे में आपको बताना चाहूँगी। सबसे पहली इंपॉर्टेंट बात यह है कि if a noun tells about one or more than one, यदि कोई नाउन बताता है एक या फिर एक से अधिक के बारे में, तो इसे कहा जाएगा नंबर। कई बच्चे नंबर और नाउन को लेकर के कंफ्यूज हो जाते हैं। नंबर दो प्रकार के हैं, सिंगुलर और प्लूरल। लेकिन नंबर का कहीं ना कहीं नाउन से रिलेशन है, क्योंकि नंबर वो चीज़ है जो कि संख्या के बारे में बताएगा, एक या फिर एक से अधिक के बारे में। सिंगुलर यानी कि जिसमें एक वस्तु शामिल है, कोई भी व्यक्ति एक, ओके, जैसे बुक है, एक book, a mango, a book. लेकिन प्लूरल बनाते ही वो एक से अधिक संख्या में आ जाएगा, दो भी हो सकता है, दो से ज़्यादा भी हो सकता है। शब्दों के बाद में एस लगा करके या ई एस लगा करके या ए का ई बदल के या फिर ई एन लगा के या आई ई एस लगा के या फिर वी ई एस लगा के हम लोग प्लूरल वर्ड बनाते हैं। ओके, क्लियर हुआ? दूसरी इंपॉर्टेंट बात है, the noun which denotes male और फीमेल। कोई नाउन यदि मेल और फीमेल के बारे में बात करे, इशारा करे, तो उसे कहा जाएगा जेंडर। देखो इसे जेंडर उन्हें कहा जाएगा जब हम मेल और फीमेल के बारे में बात करते हैं। जैसे जेंडर होते हैं चार, उदाहरण के तौर पर जब आप डिवाइड करेंगे तो समझ में आ जाएगा। मैस्कुलिन बोलिए, मैस्कुलिन को पुल्लिंग बोलते हैं। बॉय, फादर, ब्रदर, ये सब पुल्लिंग की तरफ इशारा कर रहे हैं ना हमें। ठीक इसी तरह से स्त्रीलिंग के लिए फेमिनिन वर्ड है, बोलिए मेरे साथ, फेमिनिन। फेमिनिन में गर्ल, मदर, सिस्टर, ये सब बोलते ही किसी स्त्री की तरफ़ इशारा होता है, ठीक है? हम समझ जाते हैं कि किसके बारे में बात हो रही है। थर्ड है कॉमन, यानी कि उभयलिंग, जैसे बेबी, स्टूडेंट, टीचर, ये कॉमन में हो सकते हैं। टीचर में लेडी और जेंट्स दोनों शामिल हो सकते हैं, स्टूडेंट में गर्ल और बॉय दोनों शामिल हो सकते हैं। बेबी यानी बच्चा, बच्चा भी दोनों हो सकता है, यानी हो सकता है लड़का हो सकता है लड़की। नेक्स्ट हमारा जेंडर है वो है न्यूटर। न्यूटर को बोलते हैं नपुंसकलिंग। जैसे पेन, इंक पॉट, टेबल, इनका कोई लिंग नहीं है, ये ना तो स्त्रीलिंग में है ना पुल्लिंग में है ना कॉमन है, ओके? तो इनको न्यूटर कहा जाएगा। समझ में आ रही चीज़ें? एक इंपॉर्टेंट और बातें हैं, कुछ नाउन ऐसी होती है बेटा जिनको हम काउंट कर सकते हैं और कुछ ऐसी होती है जिनको काउंट नहीं किया, किया जा सकता। जैसे काउंटेबल नाउन को बोलेंगे कैन बी काउंटेड, यानी कि काउंट किया जा सकता है, और अनकाउंटेबल नाउन को कहेंगे can not be counted, count नहीं किया जा सकता। जैसे पेन, ऑरेंज, बुक, इनको हम गिन सकते हैं ना कि कितनी है, अगर ज़्यादा रख दी जाए तो हम मात्रा को गिन सकते हैं। लेकिन क्या हम मनी को गिन सकते हैं? नहीं गिन सकते। पैसे को गिन सकते हैं पर धन नहीं गिन सकते। मिल्क, वाटर, राइस, इनको किसी को भी हम लोग काउंट नहीं कर सकते। तो ये सब हुई अनकाउंटेबल नाउन। ध्यान हो गया, ये भी एक नाउन का प्रकार ही है, ओके। नेक्स्ट एक इंपॉर्टेंट लास्ट बात आती है मेरी कि कोई नाउन कहाँ कहाँ हो सकता है। कोई भी नाउन चार प्रकार से अपनी जगह ले सकता है। A noun can be placed in. सबसे पहले यदि कोई कर्ता के रूप में कोई नाउन है तो इसे हम कहेंगे नॉमिनेटिव केस। यानी जब मैंने इस एग्जाम्पल में देखा है, देखो Mohan is playing football, Mohan football खेल रहा है, तो यहाँ पे मोहन के नीचे अंडरलाइन करने का क्या मतलब हुआ, ये मैं दिखाना चाह रही हूँ कि कर्ता के रूप में काम में लिया मैंने इसको, तो इसे कहेंगे नॉमिनेटिव केस। सेकंड केस हुआ, यदि कर्म के रूप में आ जाए कोई नाउन, यदि ऑब्जेक्टिव केस के रूप में आ जाए, ऑब्जेक्टिव रूप में आ जाए, अक्यूजेटिव कहा जाएगा उसे या डेटिव कहा जाएगा। जैसे यहाँ पे इस एग्जांपल में I gave a book to Geeta, मैंने अ बुक और गीता को अंडरलाइन किया है। इन दोनों ही शब्दों में जो नाउन है वो कहाँ पे जाकर के बैठा है, ऑब्जेक्टिव केस के रूप में, ओके। बुक भी नाउन है और गीता भी नाउन है, समझ आ रहा है। थर्ड है पजेसिव केस। पजेसिव केस वो होगा जहाँ पर संबंध बताया जाएगा। यदि हम ऊपर कोमा लगा करके एस का प्रयोग करते हैं तो इसे बोलते हैं अपोस्ट्रोफे, ठीक है। मैंने क्वेश्चन पूछा what is your father's name, तो मैंने फादर्स को ऊपर कोमा लगा करके अपोस्ट्रोफे लगा के एस लगाया, तो ये हुआ पजेसिव केस। फादर नाउन है ना, तो ये पजेसिव केस में आ रहा है। चौथे रूप में नाउन का आना होता है वोकेटिव केस में, यानी संबोधन के रूप में। यहाँ पर इस वाक्य में संबोधन के रूप में सीता आ रही है और सीता नाउन भी है, ठीक है। तो कम here Sita, जब इस प्रकार से बोला कि यहाँ आओ सीता, तो ये नाउन का वोकेटिव केस हुआ।
मैं उम्मीद करूँ बेटा कि आपको नाउन के बारे में बहुत सारे कन्फ्यूजन्स जो भी पहले थे वो दूर हो चुके हैं। आप लोग इनको अपनी कॉपी में नोट कीजिएगा। नेक्स्ट क्लास हमारी होगी प्रोनाउन की। ये मैंने तीन स्क्रीन बनाए हैं और तीनों का वीडियो आपके सामने प्रस्तुत किया है। Thank you.